New updates. इन अपडेट्स का क्या करूं, चाटूं इन्हें?
有人，
Xiaomi हर छह महीने में फोन लॉन्च करता है दस। Xiaomi हर छह महीने में फोन लॉन्च करता है दस, सबको अपडेट दे देता है, मेरा ही फोन रह जाता है बस।
有人，
तो दोस्तों मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं YTR Tech। हमेशा की तरह दोस्तों Redmi Note 8 को कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिली है। इंडिया में दोस्तों, इंडिया में कोई अपडेट नहीं मिली है। क्यों भाई लोग, Xiaomi वालों इंडिया में अपडेट आप क्यों नहीं देते हो? तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने जो है वो Xiaomi को टैग भी किया था, इनको बोला था कि यार तुम्हारी जो सर्विस है इंडिया में वो बहुत ही घटिया है, तो कुछ सुधारो अपने आप को, अपडेट दो। पर यार ये तो अब रिप्लाई देते नहीं, अब बेशरम क्या रिप्लाई देगा। तो यहाँ पर मैं आपको ट्विटर का जो है वो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप भी जाकर Retweet ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप मेरे को फॉलो करना है करिए, नहीं करना है तो मत करिए, क्योंकि मैं ट्विटर इतना यूज़ नहीं करता। पर आपको जो है एक रखा हुआ है ताकि कुछ अर्जेंट काम आ जाए तो यूज़ कर पाऊँ। तो यहाँ पर दोस्तों आज भी वैसा ही हुआ जैसे हमेशा होता है। Redmi Note 8 में एक नई अपडेट आई है, जब खोलकर देखा ओ Android 11 आ गई, जल्दी जल्दी चेक करो। तो बाद में जब कोड चेक किया तो वो था ग्लोबल। तो ये इंडिया को तो कुछ देते हैं नहीं, तो हर अपडेट कभी चाइना आती है, कभी ग्लोबल आती है, कभी यूरोप में आती है। इंडिया में क्या मिलता है, बस एक एपी के सिस्टम लॉन्चर की अपडेट आ गई, पैकेज इंस्टॉलर का अपडेट आ गया, बस यही करते रहते हैं। तो यार आज ग्लोबल में ये अपडेट देखने को मिली है, आप देख सकते हैं यहाँ पर miui 12.0.1.0 ये ग्लोबल की है, being roll out for Redmi Note 8 global pilot tester. तो ये अपडेट भी दोस्तों जो है वो पब्लिक रोल आउट नहीं है, ये भी एक पायलट टेस्टर रोल आउट है। पर यहाँ पर अगर आप ग्लोबल यूज़र हैं, आपने अप्लाई किया था तो आज आपको ये अपडेट देखने को मिली होगी। आपका क्या है, आपको तो लगातार अपडेट्स मिल ही रही हैं ग्लोबल में, इंडिया में ही जो है अपडेट्स नहीं आ रही हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसमें आपको जुलाई का सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिलता है और यहाँ पर Android 11 की सपोर्ट देखने को मिलती है। मेरे एक फ्रेंड ने यार इसे अपडेट कर लिया था, तो यहाँ पर आपको नेविगेशन बार भी देखने को मिलती है और जुलाई का सिक्योरिटी पैच लेवल मिलता है। तो यार इंडिया में तो ये अपडेट देते हैं नहीं, बस यार छोटे छोटे अपडेट्स देते रहते हैं, पर क्या हो रहा है मेरे को मालूम नहीं। पर अब जो है एक प्रोसेस स्टार्ट हो गया है Redmi Note 8 के लिए। पहले चाइना में अपडेट आई थी, चाइना के बाद यूरोप में देखने को मिली और अब जो है वो ग्लोबल में अपडेट आ गई है। तो इसका मतलब है इंडिया नेक्स्ट है। तो होपफुली दोस्तों इंडिया को भी अगले महीने अगस्त के महीने Redmi Note 8 को miui 12.0.1.0 की अपडेट देखने को मिलेगी विद Android 11 जुलाई का सिक्योरिटी पैच लेवल, क्योंकि ये अपडेट्स जो हैं वो बिल्कुल सेम होती हैं ग्लोबल एंड इंडिया की, बस थोड़ा सा यहाँ पर जो है कोड चेंज किया जाता है और कुछ भी नहीं है। तो उम्मीद है दोस्तों अब जो है हमें अगस्त के महीने में अपडेट मिल जाएगी फुल एंड फाइनल। तो एक अच्छी न्यूज़ है, पर फिर भी यार इंडिया को अपडेट देनी चाहिए थी इसी महीने, क्योंकि यार जनवरी का सिक्योरिटी पैच लेवल चल रहा है Redmi Note 8 में। अगर यहाँ पर आप जाकर देखते हैं तो कोई अपडेट नहीं मिलती है, जनवरी का सिक्योरिटी पैच लेवल है, वही घिसी पिटी अपडेट चल रही है। पर फिर भी यार देखते हैं क्या होता है, क्योंकि Android 11 में भी कुछ फीचर जो है रिमूव किए जाएंगे, परफॉर्मेंस को इन्हांस किया जाएगा और कुछ फीचर्स हमें नए देखने को मिलेंगे, जैसे कि navigation bar and all that. तो यार देखते हैं कि अगस्त के महीने में हमें अपडेट देखने को मिलेगी। तो यही यहाँ पर न्यूज़ है। तो यार ये एक इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी। तो होपफुली यार आज आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो यार आज के लिए बस इतना ही।